काफ़ी लंबे वक्त से भारत और उसके पड़ोसी मुल्कों के साथ रिश्तों में तीखी नोकझोंक देखने को मिल रही है। ऐसे में अक्सर सीमा पार से भारत पर बुरी नज़र डालने वाले पाकिस्तान और चीन अब थर-थर कांपने वाले हैं। भारतीय सेना में M777 ultralight howitzer को शामिल किया गया है, जो पलक झपकने से पहले ही दुश्मन तक काम तमाम करने में सक्षम है। वैसे अब कंगाल पाकिस्तान ही नहीं बल्कि चीन के लिए भी इन तोपों का सामना करना आसान नहीं होगा, क्योंकि इन तोपों में ऐसी एडवांस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है जिससे निकलने वाले आग के गोले दुश्मन पर निशाना सटीक तरीके से लगा सकते हैं। इन एडवांस तोपों की खास बात यह है कि इसने निकलने वाले गोलों को बीच रास्ते में भी मोड़ा जा सकता है। इंडियन आर्मी ने इन तोपों को देश के उत्तर पूर्वी सीमा पर तैनात करने का फैसला लिया है। इन तोपों के सेना में शामिल होने से भारतीय सेना और ज़्यादा सशक्त हो जाएगी। एक और पाकिस्तान भारत पर छिटपुट हमले करते रहता है और भारतीय सेना भी उसका बखूबी जवाब देते रहती है, वहीं दूसरी ओर चीन की पहले से अरुणाचल प्रदेश के गांव पर नज़र है। ऐसे में इन तोपों का भारतीय सेना में शामिल होना रक्षा क्षेत्र को मजबूती देगा। इसमें लॉन्ग रेंज मैन्यूवरिंग प्रोजेक्ट गोलों का यूज़ किया जाएगा, जो तोपों की नली से निकलने के बाद किसी रॉकेट में तब्दील हो जाएंगे। इन तोपों की खास बात है कि इससे भागते हुए दुश्मन पर भी निशाना आसानी से लगाया जा सकता है। इन तोपों के जरिए दुश्मन के बंकर, छावनी और गुप्त सुरंगों को उड़ाने में आसानी होगी।